हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं समीर वानखेड़े के बारे में, जो कि नारकोटिक्स ब्यूरो यानी कि एनसीबी के डायरेक्टर रहे हैं और जिन्हें हाल ही में टर्मिनेट कर दिया गया है क्योंकि सीबीआई ने इन पर बहुत बड़ा खुलासा किया है। सीबीआई ने इनकी सारी साजिशों का पर्दाफाश किया है। ये वही वानखेड़े है जो हमेशा से बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ को टारगेट करता आया है लाइमलाइट में रहने के लिए। यही वानखेड़े हज़ारों रुपए के शर्ट्स पहनता है, लाखों रुपए के शूज़, लाखों रुपए की घड़ियाँ पहनता है। एक सरकारी कर्मचारी होने के बावजूद जो कि इसकी इनकम से कहीं ज़्यादा है। मतलब साफ है, दाल में कुछ काला है और इसी का पर्दाफाश सीबीआई ने किया है। सीबीआई ने वानखेड़े के 29 जगहों पर छापे मारे हैं। ये वही समीर वानखेड़े है जिसने आर्यन खान को भी एक झूठे मनगढ़ंत ड्रग्स केस में फंसाया था, जिसकी वजह से आर्यन और उसके परिवार को यानी कि शाहरुख खान की फैमिली को बहुत बदनामी झेलना पड़ी थी और सारा का सारा गोदी मीडिया उनके पीछे लग गया था। आर्यन खान को एक महीना जेल में भी रहना पड़ा। हालाँकि बाद में बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस मामले में उन्हें क्लीन चिट दी और उन्हें रिहा कर दिया गया। दोस्तों, मैं कहना चाहता हूँ, इस तरह के लोग, समीर वानखेड़े जैसे लोग अपने पद पोजीशन का गलत फ़ायदा उठाते हैं। ये देश और डिपार्टमेंट पर धब्बा हैं, जिनकी वजह से एक परिवार को बदनामी झेलना पड़ती है। ये क्योंकि ये बदनामी, ये दिन जो आर्यन ने जेल में बताया, ये कभी वापस नहीं आएँगे। इन जैसे लोगों का डिपार्टमेंट में होना ही देश के लिए बहुत शर्म की बात है। तो समीर वानखेड़े जैसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए, ताकि कोई दूसरा व्यक्ति जो इस बड़े पद पर, ओहदे पर होने के बावजूद ऐसी घटिया हरकत ना कर सके, जिससे कि सारे देश का नाम शर्मसार हो जाता है। जय हिंद।